वोट जिहाद के लेकर देव में बहफ चुड़ गई है अभी फरपरधारमंदरी नरेंदर मोदी ने निफाना फादा है पीम ने कहा है कि वीपक्षी गचबंधन एडी के इरादे खतरनाक है उन्होंने कहा कि इंडी गचबंधन के एक नेता ने देव के सामने उनकी रंदीति को उजा करकिया है भारते गचबंधन में मुसल्मानों को वोट जिहाद के लिए जाने के लिए कहा गया था मारिया आलम खान ने उस भाखण का जिक्र कर रही है जिसमें वे मुसल्मानों को वोट जिहाद की अपील कर रही थी पोल उसके इनेता ने देश के सामने खोल दिये अब इंडी गचबंधन ने मुसल्मानों से वोट जिहाद करने को कहा है अब बताईए हमने लव जिहाद सुना था लेंड जिहाद सुना था और वोट जिहाद और वोट जिहाद और वो भी पड़े लिके मुसल्मान के परिवार से बात आई है सामवान ने मदरेशा से निकले हुए किसी बच्चे ने नहीं कहा है हाईली कॉलिफाइड फैमिली और कॉंग्रेस के बरिश्ट पत पर बैठे हुए परिवार ये मुसल्मान परिवार ने कहा है नारा दिया है वोट जिहाद करो आप जैनते हैं न जिहाद का मतलब क्या होता है जिहाद किसके खिलाप किया जाता है इंडी गडबंद का साब कहना है कि सारे मुसल्मानों को एक जुट होकर बोड देना चाहिए इंडी गडबंद ने लोकतंत्र के उत्सव में बोड जिहाद की बात करके लोकतंत्र का भी अपमान किया है सम्विधान का भी अप्मान किया है और कॉंग्रेस के एक नेक भी नेता ने अभी तक इसका विरोध नहीं किया है मौक मौक सम्मति देजी है यह बोर्ट जिहाद की बाद भी कॉंग्रेस की तुष्टी करण की नीती को ही आगे बढ़ाती है एक तरफ इंडी गड़बंदन सब्समाने वर को मांटने में जुटा है और दूसरी तरफ बोर्ट जिहाद का नारा लगा रहा है आज समख सकते हैं कि इंडी गड़बंदन के इरादे कितने खतरनाथ है